रविशंकर दत्ता की ये रिपोर्ट आप देख रहे थे कूचबिहार से। लेकिन पश्चिम बंगाल की 3 सीटों के लिए आज हो रहे मतदान के बीच खबर यही है कि कूचबिहार से अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि यहां कई इलाकों में हिंसा और मारपीट को लेकर भी खबरें मिली हैं।
लोकसभा चुनाव के पहले चरण के दौरान सबसे पहले हिंसा और मारपीट की खबर पश्चिम बंगाल से आई। कूचबिहार में वोटिंग के बीच पथराव की खबर आई। आरोप टीएमसी कार्यकर्ताओं पर लगा कि लोगों को वोट देने से रोकने की कोशिश की गई। चांदमारी इलाके में हुई इस घटना में बीजेपी के बूथ अध्यक्ष भी जख्मी हुए। कूचबिहार में बीती रात से ही हिंसा और मारपीट शुरू हो गई थी। राजपुर में बीजेपी के बूथ अध्यक्ष के साथ मारपीट की गई, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। कूचबिहार के ही सितालकुची के बूथ संख्या 221 में बीजेपी के पोलिंग एजेंट का कथित तौर पर अपहरण कर लिया गया, जिस पर चुनाव आयोग ने भी संज्ञान लिया। मामला सामने आने के बाद पुलिस ने बूथ एजेंट को छुड़ाया। कूचबिहार के वार्ड नंबर 18 में भी तनाव रहा, जहां वोटर्स को डराया धमकाया गया और उनके घरों में लूटपाट की गई। इधर टीएमसी ने बीजेपी कार्यकर्ताओं पर पार्टी ऑफिस को आग के हवाले करने का आरोप लगाया है। टीएमसी ने दावा किया है कि तूफानगंज के हरिहाट इलाके में दफ्तर को जला दिया गया। टीएमसी ने दावा किया कि अलीपुरद्वार में हार की आशंका को देखते हुए बीजेपी कार्यकर्ता बीती रात से ही हिंसा पर उतारू हैं और आज यहां लोगों को वोट देने से रोका गया।
और कूचबिहार के कई बूथ पर पोलिंग एजेंट्स के साथ मारपीट की गई है। बीजेपी और टीएमसी एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं।
पश्चिम बंगाल के कूचबिहार में हिंसा और उपद्रव की घटना किसी एक इलाके तक सीमित नहीं रही। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, हिंसा से जुड़ी कई और खबरें आती रही। तस्वीरें कूचबिहार के माथाभांगा की है, जहां बूथ कैंप लगाने को लेकर बीजेपी और टीएमसी के कार्यकर्ता आमने सामने आ गए। टीएमसी ने बीजेपी पर बूथ एजेंट के साथ मारपीट का आरोप लगाया। यहां घंटों हंगामा होता रहा। दूसरी तस्वीर कूचबिहार के गिरियाकुठी की है, जहां बीजेपी और टीएमसी कार्यकर्ताओं में हिंसक झड़प हुई। यहां बीजेपी समर्थक मतदाताओं के घरों में तोड़फोड़ करने का आरोप लगा। बीजेपी ने दावा किया कि यहां टीएमसी कार्यकर्ताओं ने घर घर जाकर मतदाताओं को डराने धमकाने की कोशिश की। हालांकि टीएमसी ने इन आरोपों से इनकार किया है। कुछ इसी तरह की घटना कूचबिहार के दिनहाटा में सामने आई। यहां वोटिंग से ठीक पहले पुलिस ने बम बरामद किया।
তখন আমাকে মারধর করা হয়। বিজেপির বুথ সভাপতি আমাকে ধাক্কা দিয়ে এই বাইর করে দেয়, বলে ওকে যে তুমি যদি এক পা আগাও তোমাকে আমি গলা কেটে দেবো, তোমার বাচ্চাকে গিয়ে মুখ দেখতে পারবেন না, এরকম করে সবাইকে মারধর করে। আমাকে যেতে দিল না। আর সবাইকে বলতেছে যে পুলিং এজেন্ট দিবে ওখান থেকে আর বের হতে পারবে না, তার কি গলা কাটিয়ে দেবো, তার বউ বাচ্চার মুখ দেখতে পারবে না।
तो आगे जम्मू कश्मीर के उधमपुर में भी आज चूंकि वोटिंग हो रही है, वहां पर क्या चल रहा है ये आपको बताएंगे, लेकिन रुक कर लेते हैं इस बीच बिहार के गया का। रुपेश कुमार हमारे संवाददाता वहीं मौजूद है। Jitan ram manjhi से बातचीत भी हम सुन रहे थे, जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा ही जीत सुनिश्चित करने वाला है। क्या वही एक चीज है जिसके आधार पर कहा जा रहा है कि बिहार में इस बार अच्छे आंकड़े देखने को मिलेंगे बीजेपी के पक्ष में?
देखिए, बिल्कुल ज़्यादातर जितने भी जो मतदाता हैं उनसे हमने बातचीत करने की कोशिश की, उसमें ज़्यादा का इशारा वही था कि थोड़ा है, थोड़े की ज़रूरत है, जो हैं वो उनसे वो खुश वाबस्ता दिख रहे थे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज 4 लोकसभा सीटों के लिए मतदान हो रहा है और 4 लोकसभा सीटों के लिए 24 विधानसभा क्षेत्र हैं और 24 विधानसभा क्षेत्र में 15 विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर 4 बजे तक ही मतदान होना है। और हम जहां इस वक्त मौजूद हैं वहां पर 5 मतदान केंद्र हैं। और ज़रा इस कैंपस की ज़रा स्थिति क्या है वो ज़रा एक बार आप देख लीजिए। तो बिल्कुल इक्का दुक्का हर मतदान केंद्र पर इक्का दुक्का ही मतदाता यहाँ पर। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब गया में रैली कर रहे थे 2019 में गया में मात्र 55% मतदान हुआ था। और ये चिंता नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री देश के, उन्होंने भी व्यक्त की थी कि जो वोटिंग प्रतिशत है वो एक बड़ा चिंता का कारण है। भरी दोपहरी में पछुआ हवा चल रही है। आप क्या उम्र है आपकी?
सच्चिदानंद।
उम्र क्या होगी आपकी?
76।
तो बताइए, 76 आपकी उम्र है, कहाँ हैं और युवा लोग सब? मात्र 20% मतदान हुआ है गया में, बाकी जगह तो थोड़ा ज़्यादा हुआ है, लेकिन गया क्यों नहीं निकल रहा है वोट करने के लिए? पिछले बार भी गया में मात्र 55% वोट हुआ, मोदी जी ने कहा कि बड़ा चिंता का कारण है ये। अच्छा, ये
हाँ।
युवा वर्ग को और जागरूक करने की ज़रूरत है।
जागरूक करने की जरूरत है। आप हैं जागरूक?
हाँ, जागरूक है तभी तो आएगा।
वोट देने तो आए हैं, क्या है मुद्दा, क्या है?
मुद्दा है कि बेरोजगारी का है, जो समस्या है वो है अपना।
क्या बाबा
ठीक
हाँ, ठीक है।
क्या है, कौन चीज़ दिमाग में कुछ चल रहा होगा, यहाँ आए हैं दोपहरी में तो।
रुपेश, तो वोटर्स क्या सोच के मतदान केंद्र पहुंच रहे हैं और क्या सोच के वोट करने नहीं पहुंच रहे हैं, यही इस वक्त के दो बड़े सवाल आपने गया में रहते हुए उस मतदान केंद्र में किए। और जयपुर ग्रामीण से हमारी सहयोगी नीति वासंदानी भी हमें ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रही थी। फिलहाल आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया।